यह दिखिए जो प्रस्ण है बहुत ही क्लाश 12 के लिए बहुत एक अच्छा प्रस्ण है किसे स्टुरेंट ने हमसे पुछा था तो उसका वीडियो ही अप्लोड कर दे रहे हैं जो भी आप लोग कोचन नहीं आता है और आचा कोचन हो तो उसका जिरूर हम वीडियो को जानते हैं इस कोचन के बारे में लेकिन आप लोग कौन फीज़ाते हो जादी आप लोग वीडियो देख रहे हैं और आपको लगता है कि हम बना सकते हैं तो वीडियो को पहुज करके आप अपने खुद से बनाईए बन जाता है तो आच्छा है ने तो वीडियो को देख पाय इसकलिड टू वन यह आपको प्रूब करना है तो सबसे पहले आपको गीवन क्या है दिया है जो लिख लेते हैं आपको दिया है कि साइन इन्बर्स एक्स प्लस शाइन Maxrey इिच कल्फपाई वाई ट्यू यज आपको दिया ग्या है एक एक बात बताईए हमें, आपको class 12 में जब inverse trigometric function पढ़ा रहे थे, sin inverse x plus sin inverse y का formula पढ़ाये थे, क्या पढ़ाये थे, इसका formula याद है कि नहीं याद है, नहीं याद है तो दिकत हो जाएगी, याद है तो बहुत बहुत धन्य बाद आपको, ठीके, इसका formula होता है, x root अंदर 1 minus y square plus y root अंदर 1 minus x square, पढ़ाये थे न, एक formula होता है, i is equal to में क्या है πाई बाई 2, अब एक बात बताओ हमें, यहाँ पर जो condition दिया गया है, x root अंदर 1 minus y square plus y root अंदर 1 minus x square, वहीं सेम चीज़ यहाँ भी आ गया, याईनि इसी का formula यहाँ पर दिया गया है, x square 2 में 1 था, यहाँ पर 1 सिर्फ नहीं दिया गया है, वहीं आपको prove करना है, तो sin inverse x plus sin inverse y is equal to pi by 2, आपको सिर्फ दिया गया था, यह prove करना था, तो हमने क्या किया, कि यह तो दे दिया जो लिख लिए, अब इसका formula हमने लगा दिया, लगा दिया, चलो, अब देखो, एक बात बताईए, हमेशा आप लोग याद रखिएगा, इस sin inverse x plus sin inverse y का formula सिर्फ इतना ही नहीं होता, यहाँ पर sin inverse भी लगता है, यह नहीं फर्मूला होता है, complete sin inverse x root अंदर 1-y square plus y root अंदर 1-x square, इसका ए फर्मूला होता है, अब देखो, क्या करेंगे, इस sin inverse को इस साइड लाएंगे, तो x root अंदर 1-y square plus y root अंदर 1-x square, inverse है, तिधर हट जाएगा, यानि sin pi by 2 काने का मतलब sin 90, तो x root अंदर 1-y square plus y root अंदर 1-x square, बराबर sin 90 का मतलब का होता है, एक, देखो, तो हम लोग का proof हुआ कि नहीं हुआ, यहीं ने proof करना था, और हम लोगों ने third step में proof कर दिये, और जब आयाद रखिएगा, बीच में बराबर लगता है, तो implied that का sign देना जहुरी है, ने तक गलात हो जाएगा, यह देखो हमारा, इसको हमने proof कर दिया, I hope कि आप लोगों को भी समझ में आ गया होगा, यह बहुत ही easy था, कुछ student हम से पुछे थे, दो-तिने student आप पूछ लिया थे, इसके लिए हम इसका वीडियो बना दिये, ज़िए आप भी कोचन सेंड करते हैं मेरे वाट्शाप पर, और मेरे एक अच्छा कोचन लगता है, तब कभी पीडियो बनेगा, उसके लिए आपको इस नंबर पर मैसेज करना हुगा, ओके, चलिए, मिलते अगले वीडियों, तब तक के लिए धैनने बाद,